हेलो स्टुडेंट्स गुड मारिंग बेटा इस वीडियो में हम करेंगे इंटेग्रल कैल्कुलस जो हमारा चेप्टर है उसका टॉपिक है चेंज दा ओर्डर आफ इंटिग्रेशन तो डबल इंटेग्रल में ओर्डर कैसे चेंज करते हैं यह इस वीडियो में हम सिखेंगे तो स्टाट करते हैं हमारे पास्व कुश्चिन है चेंज दा ओर्डर आफ इंटिग्रेशन इन सुरो टू ए जिरो टू एकस fxy dy dzx थिक है तो इस कोश्चिन में हमें सिरफ order of integration change करना है integration नहीं करनी सिरफ उसका order change करना है ठीक है तो function का इसमें हमारे लिए कोई importance नहीं है तो कि function की ज़रूरत पड़ती है सिरफ integration करने के लिए यहाँ पर क्या है पहले हमें y के साथ integrate करना है उसके बाद x के साथ integrate करना है तो जब order change करेंगे तो उसमें पहले x के साथ integration होगी बाद में y के साथ integration होगी ठीक है तो अब इसको दो steps में question को किया जाता है पहले हमें statement को अच्छे से समझना है ठीक है अब यह देखो यह जो statement है दो limits दी हुई है एक है 0 से a दूसरी है 0 से लेके x तक तो understood है यहां से अगर आप देखोगे तो जो variable limit है 0 से लेके x तक थिक है तो यह limit किसकी हो सकती है x की limit तो कभी x में आएगी नी इसका मतलब जो 0 से लेके x तक की limit है वो understood है कि वो y की limit है और यह limits किसकी है यह x की limit है तो हम यहां पर limits को लिक लेते हैं ठीक है तो y की limits हमें क्या दी हुई है, y की limits दी हुई है 0 से लेके x तक और x की limits हमें दी हुई है 0 से लेके a तक, ठीक है, तो दो इतरह के questions बनते हैं, या तो y की limit x में होगी और x की constant और दूसरा x की limit y में और y की limit constant ठीक है तो इस question में y की limit हमें दियो ही है variable मतलब in the terms of x तो हम देखते हैं कि y की limit variable है तो जब इसकी diagram बनाएंगे तो उसमें vertical strip बनेगी क्योंकि जो y होती है y हमारा vertical axis में होता है ठीक है तो इसकी diagram बनाते हैं हम diagram कैसे बनेगी ये हैं हमारे पास axis ठीक है origin x axis y axis अब हमें लेना है सबसे पहले y is equal to 0 तो y is equal to 0 तो x axis अगया ये होगी line y is equal to 0 second line हमें लेनी है y is equal to x तो y is equal to x आगई हमारे पास ये वाले line ठीक है ये आगई y is equal to x उसके बाद हमें लेनी है x equal to 0 x equal to 0 तो y axis है और fourth हमें लेनी है x is equal to a तो x constant means line parallel to y axis तो ये हमारे पास line आगई x is equal to a तो सबसे पहले हमें ये जो चारो दी होई है equations ये चारो ड्रॉ कर लेनी है तो y 0 y x x 0 x a और हमारे पास क्या है vertical strip आइस में तो इसमें vertical strip हम ड्रॉ करेंगे ऐसे इस area में तो अब इसको match करके देखो तो ये जो vertical strip है हमारी वो यहां भी बना सकते थे हम या यहां पर भी draw कर सकते थे या आप यहां पर भी draw कर सकते हो कहीं पर भी आप draw कर सकते हो vertical strip तो हरे case में आप चेक करेंगे हम ये देखो जो vertical strip है यह वाली यह हमारी start कहां से हो रही है यहां से start हो रही है और यहां पर y की value कितनी है 0 और खतम कहां पर हो रही है यह इस line पर इस line पर y की value कितनी है x तो यह जो y के limits है न कि y हमारा start कहां से होता है 0 से और खतम कहां पर होता है जाके x पर अब ये वाली strip है, start कहां पर हो रही है y की value, 0 पे, और खतम हो रही है x पे, ये वाली strip है, इसमें भी start कहां से हो रही है y की value, 0 से, और खतम कहां पर हो रही है y की value, x पर, क्योंकि ये पूरी line ही क्या है, ये line है y is equal to x की, ठीक है, तो y की limit variable थी, और x की limit थी, 0 से लेके a तक constant, तो ये जो पूरी triangle है हमारी ये सारी जो triangle है ठीक है इस triangle में सबसे कम value कितनी x की वो इस point पे है कितनी है x की value 0 और maximum value x की इस point पे आ रही है तो कितनी है a ठीक है तो x की value यहाँ पर constant है minimum से लेके maximum तक और y की value जो है वो variable है तो y की value चेक करने के लिए हमें vertical strip लेनी पड़ेगी और x की value पूरी triangle में जो minimum से लेके maximum तक है ये हमारा first step हो गया जिसमें हमने सारी statement को अच्छे से समझ लिया अब हम इसका order change करेंगे तो order change करने के लिए इस diagram को वापिस बनाएंगे नए सिरे से तो same diagram draw करते हैं ठीक है वही नाम हमारे पास ये y 0 है ये x 0 है ये x equal to a है और ये y is equal to x same diagram हमने दबारा से बना लिया ठीक है और area जो है area भी हमें वही वाला रखना है जो हमारे पास पहले था मतलब ये वाली triangle थी न तो वही वाली triangle हमें रखनी है change नहीं करना area पहले भी ये वाली triangle थी तो अब भी हमें वही वाली triangle रखनी है बट अब change करके हमें करना क्या है पहले हमारे पास थी horizontal strip sorry vertical strip अब हम order change करना है तो हम बनाएंगे horizontal strip तो horizontal strip आप यहाँ पर बना सकते हो या यहाँ पर बना सकते हो जहाँ पर मर्जी बनाओ उससे कोई फरक नहीं पड़ता ठीक है तो जो horizontal strip है यह वाली horizontal strip इसमें हम x की value निकालेंगे क्योंकि horizontal के लिए x निकालना है और vertical के लिए y होता है तो यहाँ पर starting में x की value कितनी है यहाँ पर x की value है y और खतम कहाँ पर हो रहा है x जाके a point पे अगर हमने यह वाली strip ली है तो भी आप देखो तो starting में x की value कितनी है y और खतम कहां पर हो रहा है x जाके इस लाइन पर यहां पर तो यहां पर x कितना है a इसका मतलब x की limits क्या आगी अब हमारे पास x आगया y से लेके a तक तो x की limits हमने निकाल ली variable में y में और दूसरा बचा y y की limit हमें निकालनी है constant तो इस पूरी triangle में y की सबसे छोटी value देखो कितनी आएगी तो पूरी triangle में दियान से अगर हम देखें तो सबसे छोटी value इस point पे आएगी या इस point पे आएगी दोनों पे same है तो minimum value कितनी है y की minimum value है y की 0 और maximum value कितनी है Y की? maximum value Y की आएगे जतनी ज़्यादा height है इस point पे हना, इस point पे, क्योंकि ये point क्या है, Y और X इस point पे equal आएंगे, क्योंकि ये इस line पे लाई करता है और X कितना है, इस point पे A है तो Y भी कितना होगा? A हो जाएगा ठिक है तो इस point पे y की value कितनी आ गई हमारे पास a तो y की minimum value 0 maximum a तो हमारा question change होके क्या हो गया y की limit आगी 0 to a x की limit आगी y to a function same रहेगा कोई फरक ने पड़ेगा पहले अब हम x के साथ integration करेंगे बाद में करेंगे y के साथ तो ये order जो था integration का पहले y अग x था अब change होके x y हो गया तो ये हमारा question solve हो गया ठीक है एक question और solve करते हैं ताकि हमें concept और अच्छे से समझ में आ जाए second question है change the order of 0 to 1 3 y to 3 e x square d x dy तो पहले statement को अच्छे से समझेंगे तो limits देखो तो 3 y to 3 जो y में limit है तो obviously वो किसकी limits होंगी वो होंगी x की limit ठीक है तो limits हम लिख लेते हैं x की limits क्या है 3 y से लेके 3 तक और y की limits क्या बची 0 से लेके 1 तक तो अगर हमारे पास x की limit variable है तो x की limit variable है इस question में तो हम क्या बनाएंगे जब x vary करता है तो horizontal strip बनाते है और जब y vary करता है तो particle strip बनाते हैं तो इसमें हम horizontal strip बनाएंगे ठीक है तो diagram बनाते हैं ठीक है तो diagram में क्या है हमारे पास सबसे पहले line है x equal to 3 y x equal to 3 y line कैसे बनाएंगे जब x 0 है तो y भी 0 है और जब y 1 है तो x 3 है तो points लेके हमारे पास ऐसे line बन जाएगी यह x equal to 3 y की line आ गई ठीक है और फिर y is equal to 0 y is equal to 0 तो मतलब x axis आ गया और x equal to 3 x equal to 3 line आ जाएगी यह वाली यह line आ गी x equal to 3 यह point कौन सा आएगा जब x 3 है यहां पर x 3 put करोगे तो y कितना आ जाएगा 1 हाना तो यह point के coordinates आएगे बिटा 3,1 और चौत्थी जो बची हमारे पास y is equal to 1 तो एक line आएगी y is equal to 1 यह आ गई हमारी डाइग्राम ठीक है अब इस question में भी students confused वह आते हैं कि यह तो दो triangle बन गी एक यह वाली triangle और एक यह वाली triangle तो इन दोनों में से कौन सा area हमें shade करना है तो हम यह देखो कि हमें बनानी है horizontal strip हमारी जो horizontal strip है वो start कहां से होगी वो start होगी 3 y line से और खतम होगी x equal to 3 पे ठीक है अगर हम यहाँ पर बना दें strip यहाँ पर बना दें तो आप देखो यह strip हमारी start कहां से होगी यह तो start होगी x equal to 0 से और खतम कहां पर होगी x equal to 3y तो यह गलत बन गई है न क्योंकि start होनी चाहिए थी 3y से और end होनी चाहिए थी 3 पे इसका मतलब जो strip है वो इस strangle में नहीं बनेगी ठीक है तो strip कहां पर बनेगी जाके वो बनेगी हमारे इस strangle में तो यह बनेगी strip ठीक है क्योंकि अब यह strip है तो यहाँ पर देखो x कितना है x है 3y और यहाँ पर x कितना है 3 तो जो strip है वो 3y से start होनी चाहिए थी 3 पे end होनी चाहिए थी तो 3y से start होई है 3 पे end होई है तो यह वाली triangle सही है y की value minimum 0 है तो इस पूरी triangle में minimum value जो आ रही है y की वो 0 आ रही है और maximum इस point पे आ रही है y की value कितनी है maximum 1 है तो हमारा area हमें पता चल गया जी यह वाला area है तो यह तो हमने statement को समझ लिया अच्छे से अब इसका order change करते हैं तो order change करने के लिए नई diagram बनाएंगे same चीक है तो यह y 0 है और y 1 रहागा तो यह y 1 है y is equal to 1 x is equal to 3 और x is equal to 3 y और यह point के coordinates थे 3 comma 1 और area हमारा था यह वाली triangle ठीक है यह वाली triangle तो पहले horizontal strip थी अब हमें क्या करना है vertical strip बनानी है ठीक है तो vertical strip बना लो जहां पर मर जी बना लो हमने यहां पर बना दी vertical strip यह vertical strip अब यह देखो यह vertical strip start कहां से हो रही है lower point कहा इसका यह वाला है न lower point और higher point यह वाला है तो lower point पे vertical strip से हमें y की value निकालनी होती है तो minimum value कितनी है y की minimum value है 0 और maximum value इस point पे यह जो line है इसकी equation x equal to 3y तो y की value कितनी आ जाएगी y की value आ जाएगी x upon 3 ठीक है अगर हम strip यहां पर बनाते तो भी हमारे पास minimum value कितनी आनी थी 0 और maximum value कितनी आनी थी x upon 3 तो उससे कोई difference नहीं आता कि आप strip यहां बनाओ यहां बनाओ या जहां मर्जी इस पूरी triangle में जहां मर्जी strip बनाओ बस यह दियान रखना है कि अगर statement में horizontal है तो answer में vertical होगी पहली example में statement में vertical थी तो answer में horizontal होगी थी क्योंकि order change करना है हमें तो इस पूरी triangle में y की value तो हमने strip से निकाल ली है और x की value हमें निकालनी होती है minimum से लेके maximum तक तो minimum value कितनी x की minimum value है 0 और maximum value कितनी है maximum value है 3 तो limits क्या आगई y की limit आगई 0 से लेके x upon 3 तक और x की limit आगई 0 से लेके 3 तक तो answer क्या बन गया हमारा answer बन गया जी 0 से लेके 3 ये x की limits आगई 0 से लेके x upon 3 ये y की limits आगई function सेम रहेगा पहले integration y के साथ होगी बाद में integration x के साथ होगी तो order क्या हो गया पहले dx dy था अब change हो के dy dx हो गया तो hopes हो कि आपको बहुत अच्छे से question समझ में आ गया होगा अगर अब भी भी problem है तो वीडियो का आप repeat देख सकते हो अगर वीडियो अच्छा लगे तो like और subscribe जिरूर कीजिए